नमस्कार, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज के इस सेशन में। आज मैं आपके साथ अपनी कुछ स्किन की जो भी मेरी डेली रूटीन की एक्टिविटीज़ हैं वो साझा करना चाहूँगी। बहुत से लोगों की क्वेरीज थी इन चीज़ों को लेके, पर सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगी एक साइंटिफिक इक्वेशन के बारे में जो इस मैटर में काफ़ी महत्वपूर्ण है। बेसिकली हमारे जो भी कैरेक्टर होते हैं, जैसे कि हमारी बॉडी टाइप या हमारे बाल या स्किन, ये आनुवंशिक गुण के बेसिस पे हमें मिलते हैं और ये आप नहीं बदल सकते पूरी तरह से। हालांकि थोड़ा बहुत इस पे आप ट्रीटमेंट करके या इन्वायरमेंटल कोई सराउंडिंग फैक्टर्स के बेसिस पे इसको बदल सकते हैं। इस साइंटिफिक इक्वेशन को बोला जाता है P equals G plus E plus G into E. It means जो आपकी फिनोटाइप है, जो आपका कैरेक्टर है, वो आपके जीनोटाइप प्लस आपके एनवायरमेंटल फैक्टर से बनता है। खैर, चलते हैं आ, मेरे स्किन रूटीन की तरफ। मैं क्योंकि उत्तराखंड से आती हूँ, मैं बहुत टाइम तक पॉल्यूशन फ्री जगहों पे रही हूँ। शायद उसका एक बहुत मेजर इफ़ेक्ट है मेरी स्किन पे कि आ, मेरी स्किन में थोड़ा लस्चर उसकी वजह से मुझे लगता है, है। दूसरा, मैंने बचपन से घी बहुत खाया है। मुझे सब्जी मिले ना मिले, पर मैं घी के साथ अपना पेट भर के खाना खा सकती हूँ। और अब मुझे ये लगता है कि जो मेरा घी खाने का डिसीज़न था वो बिल्कुल सही था। अब तो अमेरिकन मेडिकल एसोसिएशन भी एक्सेप्ट कर चुकी है कि जो Healthy फैट्स होते हैं वो बॉडी के लिए नुकसान नहीं करते, वो बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं और घी भी उनमें से एक है। तो आप एक मॉडरेट मात्रा में अपने खाने में घी और बाकी Healthy चीज़ें इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं पानी भी बहुत पीती हूँ, जिसकी वजह से भी स्किन में एक काफ़ी चमक बनी रहती है, ऐसा मुझे लगता है। और जनरली मैं जब सुबह बाहर निकलती हूँ तो सनस्क्रीन हमेशा लगाती हूँ, जो भी मुझे सूट करता है। मैं यूजुअली एक किसी ब्रांड पे टिकने में विश्वास रखती हूँ। तो आप भी इस तरीके से जो भी आपका फेवरेट ब्रांड है और जो कम से कम केमिकल्स वाला सनस्क्रीन है उसको लगाएं। शाम को जब लौटती हूँ अक्सर मैं अपने चेहरे को ओट मील से धोना पसंद करती हूँ। ये जो ओट मील है, जिसे कि हिंदी में जई भी कहा जाता है, ये बहुत ही गुणकारी एक अनाज है। खाने के लिए भी बहुत गुणकारी है, कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और इसमें जिंक होता है, नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, जिसकी वजह से ये स्किन के लिए काफ़ी अच्छी होती है, खासकर उन लोगों की स्किन के लिए जो बहुत सेंसिटिव टाइप के होते हैं। तो अगर आपकी टैनिंग हो गई है या किसी तरीके की धूप से आप आ रहे हैं और आपको रैशेज़ हो रहे हैं, तो ओट मील उसके लिए परफेक्ट रेसिपी है। आप ओट मील के साथ दही मिला के उसे इस्तेमाल कीजिए तो उससे टैनिंग भी हटती है। अगर आपकी स्किन थोड़ी ऑयली है तो आप इसमें थोड़ा सा बेसन या थोड़ा सा दाल का पाउडर मिला के फिर इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो थोड़ा सा छोटी मोटी चीज़ों का ध्यान रखना होता है। इसके अलावा मैं रात को बॉडी शॉप का जो एक नाइट क्रीम है वो ज़रूर इस्तेमाल करती हूँ। ये तो डेली का रूटीन है। इसके अलावा जो वीकली मैं फेस पैक अब भी लगाना पसंद करती हूँ, लेकिन उतना टाइम नहीं मिलता है। बचपन में मैं बहुत फेस पैक लगाती थी और जो भी नेचुरल और लोकल फेस पैक होते थे, जैसे घर में चंदन की लकड़ी होती थी तो उसके घिस के चंदन का फेस पैक लगा लिया, या खादी ग्राम उद्योग में जो मिलते हैं लोकल फेस पैक वो मुझे बड़े पसंद आते थे, तो मैं काफ़ी उनको इस्तेमाल किया करती थी। अब वीकली मैं बादाम जो है, दो बादाम सुबह भिगा के और शाम को उसका पेस्ट बना के उनको लगा, लगाना प्रेफर करती हूँ। बादाम जो है एक बहुत ही अच्छी रेसिपी है बादाम का फेस पैक। अगर आपके चेहरे पे दाग धब्बे पड़े हुए हैं किसी कील मुहासों की वजह से या जलने की वजह से, तो वो उसको काफ़ी हद तक कम कर देती है। और मेरे केस में तो अगर मैं रेगुलर अल्टरनेट डेज़ में बादाम लगाऊँ तो मुझे एक वीक में अपने चेहरे में बहुत फ़र्क नज़र आने लगता है। तो ये भी एक अच्छी रेसिपी है ट्राई करने के लिए। इसके अलावा हमको Healthy खाने की बहुत ज़रूरत है। ज़्यादा से ज़्यादा नेचुरल इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल कीजिए अपने स्किन पे लगाने के लिए। और जब कभी कभार मेकअप करना होता है तो बहुत ज़्यादा मेकअप नहीं करती हूँ। मेकअप में मेरा फेवरेट है काजल, और स्किन में मैं जनरली एक मैक का एल्यूमिनाइज़र वाला एक कोई मॉइस्चराइज़र है, अब मुझे याद नहीं है नाम, लेकिन वो कुछ मैं लगा लेती हूँ कभी कभार। अभी भी मैंने शायद वही लगाया हुआ है और कुछ नहीं। तो ये मेरा बेसिकली ये मेरा एक बेसिक सा स्किन रूटीन है, और जिसमें मेरे डाइट भी मेरे लिए एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। तो मैं बहुत कोशिश करती हूँ कि Healthy खाना खाऊं। वो बात अलग है कि मैंने सारी मिठाइयों की रेसिपीज़ डाली हुई हैं, बहुत लिमिट में खाती हूँ मैं वो सब। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरे स्किन रूटीन से कुछ किसी तरीके का आइडिया लगा होगा कि अगर आप उसे अपने डेली रूटीन में शामिल करना चाहें। मुझे आपकी क्वेरीज़ का इंतज़ार रहेगा। आप अगर मुझसे कुछ भी जानना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट के ज़रिए मुझे बताएं। अगर आपको मेरे द्वारा दी हुई जानकारियाँ पसंद आती हैं तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं और सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। पर यह पूरी तरह से आपकी इच्छा पर निर्भर करता है, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। तो आज का ये वीडियो मैं यहीं पर समाप्त करती हूँ और हम जल्दी मिलते हैं एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।